Hello my dear friends, welcome to the Indian Advance Studies. आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ double I T R A M के बारे में कि, कि आपको किस तरह से एडमिशन लेना है इसमें और इसमें कौन कौन से कोर्सेज़ होते हैं, आप इसमें किस तरह से इसमें एलिजिबल होंगे, उन सब के बारे में आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। तो फिर पहले मैं यहाँ पे सर्च करूँगी। सर्च करते ही मैं यहाँ पे न्यू टैब में ओपन हो गई हूँ, जहाँ पे लिखा है double I T R A M admission two thousand twenty three. फिर मैं यहाँ पे क्लिक करूँगी। क्लिक करते हैं मैं यहाँ पे न्यू टैब में ओपन हो गई हूँ, जहाँ पे इसका फुल फॉर्म दिया गया जैसे कि Institute of Infrastructure Technology Research and Management Admission two thousand twenty three इसका फुल फॉर्म है। उसके बाद आप किस तरह से इसमें मतलब इसमें कौन कौन से कोर्सेज होते हैं, जैसे कि बी टेक और एम टेक, फिर पी एच डी, ये सब इसमें कोर्सेज होते हैं। उसके बाद यहाँ पे दिया गया एप्लीकेशन फॉर्म जल्दी ही रिलीज होगा। अगर जब भी आएगा एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज होगा तो फिर आपको इस लिंक पे क्लिक करना, तो फिर आप यहाँ से अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकेंगे। फिर यहाँ पे हाईलाइट्स दिया गया है, जैसे कि इसका फुल फॉर्म क्या है, double I T R A M इसका यूनिवर्सिटी नेम है। उसका बाद इसका फुल फॉर्म है Institute of Infrastructure Technology Research and Management, ये इसका फुल फॉर्म है। और इसके बाद यहाँ पे U G and P G courses हैं। एप्लीकेशन फॉर्म आपको ऑनलाइन मोड से फिल करना रहता है। एग्ज़ाम का भी डेट नहीं दिया गया है और ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट दी गई है। अगर आपको किसी भी चीज़ से रिलेटेड अगर आपको जानना है तो फिर आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे एड्रेस दिया गया है, इसका ईमेल आईडी यहाँ पे दी गई है। फिर यहाँ पे चेयरमैन इसके कौन है, तो श्री सुधीर मेहता इसके चेयरमैन है और ये स्टेट गुजरात में है और इसके बाद ये इंडिया में ही है, इस कंट्री में। इंपॉर्टेंट Dates यहाँ पे दी गई हैं। एप्लीकेशन फॉर्म का यहाँ पर जून 2023 दिया गया है। अभी इसका डेट कंफर्म नहीं है, जब भी कंफर्म होगा तो फिर आपको इस वेबसाइट के थ्रू सबसे पहले पता चल जाएगा। और उसके बाद हम यहाँ पे आते हैं एप्लीकेशन फॉर्म में। एप्लीकेशन फॉर्म आपको किस तरह से फिल करना रहता है और आप एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो आप offline and offline sorry offline and online दोनों में से किसी भी मेथड से आप इसको फिल कर सकते हैं एप्लीकेशन फॉर्म। उसके बाद यहाँ पे Eligibility क्राइटेरिया दिया गया है। यहाँ पे बी टेक के लिए दिया गया specialization, eligibility and selection process. यहाँ पे स्पेशलाइजेशन में यहाँ पे सिविल, मैकेनिकल एंड इलेक्ट्रिकल दिया गया है। उसके बाद अगर आप ट्वेल्थ पास हैं तो फिर आपको सेवेंटी फाइव परसेंट से ज़्यादा ही होना चाहिए। अगर आपको सेवेंटी फाइव परसेंट रहेगा तो भी चलेगा, बट इससे कम नहीं होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस दिया गया है। यहाँ पे G double E main and counselling दिया गया है। उसके बाद मैं यहाँ पे एम टेक के लिए भी यहाँ पे दिया गया है कि अगर अर्बन, इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल है। फिर यहाँ पे कोर्स नेम दिया गया है, Eligibility यहाँ पे दी गई है, हर एक चीज़ के लिए दिया गया है। यहाँ पे पीएचडी के लिए भी दिया गया है। उसके बाद हम आते हैं आप how to prepare, किस तरह से आपको एग्ज़ाम की तैयारी करनी है उन सब के बारे में यहाँ पे दिया गया है। आपको क्या क्या Syllabus स्टडी करने करनी है, आपको प्रीवियस ईयर के एग्ज़ाम पेपर भी देखना है। उसके बाद आपको फोर फाइव आवर्स आपको स्टडी करनी है और अपने नोट्स पर प्रिपेयर करने हैं अच्छे से। उसके बाद हम आते हैं admit card. Admit card exam के टेन फिफ्टीन डेज़ पहले आती हैं। ये आप ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू चेक कर सकते हैं। किस तरह से आपको अपना एप्लीकेशन सॉरी आपको अपना किस तरह से एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है, उन सब की भी प्रोसेस यहाँ पे दी गई स्टेप बाय स्टेप आप यहाँ पे देख सकते हैं। फिर अब हम आते हैं रिज़ल्ट पे। आप रिज़ल्ट एग्ज़ाम के एग्ज़ाम के कुछ दिन बाद रिज़ल्ट आती है और किस तरह से आपको चेक करनी है उन सब की प्रोसेस यहाँ पे दी गई है। सबसे पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे आना है। ऑफिशियल वेबसाइट पे आते ही आपको application number, date of birth and roll numbers में फिल करना है। उसके बाद अगर आपने तीनों इन्फॉर्मेशन सही फिल किया है तो फिर आप अपना तो फिर आप ये सारी इन्फॉर्मेशन सबमिट कर दीजिएगा। उसके बाद अगर आपका इन्फॉर्मेशन सही रहेगा तो फिर आप अपना रिज़ल्ट जो है वो देख सकेंगे। अगर आपने इन्फॉर्मेशन रॉन्ग दिया है तो फिर आपको इसमें रिज़ल्ट नहीं दिखेगा। फिर यहाँ पे एडमिशन काउंसलिंग दी गई है और उसके बाद अगर आपको कुछ भी डाउट हो तो फिर आप कमेंट कर सकते हैं। और thank you so much for watching my video. Thank you.